नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा मिश्रा और आप देख रहे हैं Pragya Ka Panna. अगर हिजाब पहनकर कॉलेज जाने पर दिक्कत है तो सिंदूर भी नहीं लगाना चाहिए, मंगलसूत्र भी नहीं पहनना चाहिए, चूड़ियां, पायल, बिछिया वगैरह वगैरह नहीं पहनना चाहिए। हिंदू महिलाओं को सिर पर पल्लू भी नहीं डालना चाहिए और लड़कियों को सिर पर दुपट्टा डालकर भी नहीं चलना चाहिए। आज हिजाब पहने लड़की को ट्रोल किया जा रहा है, कल सिख धर्म की पगड़ी वालों को दौड़ाया जाएगा। मैं न्याय की बात करती हूं, न हिंदू के पक्ष में बोलूंगी न मुसलमानों के पक्ष में। पहली बात तो यह कि एक लड़की के पीछे दौड़ रही ये पढ़े लिखे छात्रों की भीड़ हो ही नहीं सकती, और अगर ये छात्र हैं तो इससे अच्छा था कि आप अंगूठा टेक ही रह जाते। ये वही भीड़ है जिसको हिजाब नहीं, लड़कियों के जीन्स पहनने पर भी दिक्कत है। इनके आगे आगे आज बुर्का पहने मुस्कान भाग रही है, कल जीन्स पहने, शॉर्ट्स पहने सीमा या शालिनी भागते हुए दिखाई देंगी। देखिए एक बात और, स्कूलों में ड्रेस कोड होता है, लड़के लड़कियां ड्रेस कोड को फॉलो करते हैं, लेकिन जब आप कॉलेज जाते हैं तो भारतवर्ष में ऐसे कई कॉलेज हैं जहां पर ड्रेस कोड नहीं चलता है। तो मुस्कान को दौड़ाती फर्जी मर्दों की भीड़ में आप एक चीज नोटिस करिए, सब अलग-अलग कपड़े पहने हुए हैं, लेकिन हिजाब के विरोध में भगवा गमछा डालकर आए हैं। मुस्लिम लड़कियों के हिजाब पहनकर आने से आज ही दिक्कत क्यों है? इसकी जड़ में जाएंगे तब आपको पता चलेगा कि उत्तर प्रदेश में चुनाव है, पोलराइजेशन की जरूरत है। हिंदू मुसलमान का कोई भी मुद्दा चल नहीं पा रहा है, इसीलिए छात्रों का ही सहारा है। इस्लाम कहता है कि लड़कियों को 12 साल की उम्र के बाद उन अंगों को ढक कर रखना है जो पुरुषों को सेक्सुअली अपील कर सकते हैं, जिसमें बाल भी आते हैं। कुरान की 24वें पारे की 31वीं आयत में और 24वें पारे की 33वीं आयत में सिर पर दुपट्टा या सिर पर घूंघट लेना एक धार्मिक काम बताया गया है। मुस्लिम लड़कियां आज से ही हिजाब पहनकर आने लगी हों, ऐसा नहीं है। मुस्लिम बच्चियां सदियों से हिजाब धारण करती आ रही हैं। इस पर बात करनी है या कोई सुधार करना है तो उसका तरीका होना चाहिए। अब हिजाब पहने या बुर्का पहने लड़कियों को दौड़ाएं, ये कहाँ की मर्दानगी है भाई? न्याय की बात होनी चाहिए। देश हिंदू संगठनों से नहीं चलेगा, देश अब भी संविधान से ही चलेगा। संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता है, वस्त्र धारण करने की स्वतंत्रता है, और इसे गुंडे खत्म नहीं करेंगे। अच्छा, अब आ जाइए नारे पर। आप जय श्री राम का नारा लगाइए तो अच्छा है, लेकिन अगर लड़की अल्लाह अकबर का नारा लगा रही है तो खराब हो गया। क्यों भाई? जैसे आपके इष्ट की जय, वैसे ही उस मुस्लिम लड़की के ईश्वर की भी जय। कर्नाटक में 3 दिन के लिए स्कूल बंद है, मामला कोर्ट पहुंच गया है।
ये मामला कहां से शुरू हुआ, इसको भी समझते चलिए। हुआ ये कि कर्नाटक के कुंडापुरा कॉलेज की 28 मुस्लिम छात्राओं को हिजाब पहनकर क्लास अटेंड करने से रोका गया। मामले को लेकर छात्राओं ने हाई कोर्ट में एक याचिका लगाते हुए कहा कि इस्लाम में हिजाब जरूरी है, इसीलिए उन्हें इसकी अनुमति दी जाए। इन छात्राओं ने कॉलेज गेट के सामने बैठकर वहां धरना भी देना शुरू कर दिया। लड़कियों के हिजाब पहनने के बाद में कुछ हिंदू संगठनों ने लड़कों को कॉलेज कैंपस में भगवा शॉल पहनकर आने के लिए कह दिया। वहीं हुबली में श्री राम सेना ने कहा था कि जो लोग बुर्का या हिजाब की मांग कर रहे हैं वो पाकिस्तान जा सकते हैं। ये सवाल भी उठाया गया था कि हिजाब पहनकर क्या भारत को पाकिस्तान या अफगानिस्तान बनाने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे प्रज्ञा लाइव नाम से TWITTER पर फॉलो करना मत भूलिएगा। जय हिंद।